कलंबोली नगर के सभी सम्मान में विद्यार्थी मित्रों यहां पर उपस्तित सभी नाग्रिक बंदों मंच पर आसीन मान में श्री वर्तक जी श्री संजे भाई सुभाष जी और श्री साडन के जी मैं बहुत आभरी हूँ आप सभी का कि आप यहाँ उपस्तित हैं मुझे आप से बात करने का समय मिलता है इस बात के लिए आप सभी से छमा चाहता हूँ कि मैं अच्छे से मराठी भाषा नहीं बोल पाता मेरी मराठी बहुत अच्छी नहीं है इसलिए हिंदी में बात करता हूँ सरल आसान हिंदी बोलूगा आपको समझ में आएगी कहीं कहीं बीच में मराठी शब्द भी प्रयोग करूगा ताकि आपको मेरी बात और अच्छे से समझ में आएगा बारत देश में एक बहुत गंभी आर्थिक समस्या उत्पन हुई है उस समस्या के समाधान के लिए पूरे भारत देश में एक अभियान चल रहा है मैं उसी अभियान में काम करता हूँ इस अभियान का नाम है आजादी बचाओ आंदोलन ये आजादी बचाओ आंदोलन का अभियान महात्मा गांदी के गाउं से शुरू हुआ है महात्मा गांदी का गाउं है वर्धा जिले में महराष्ट राज्य में और उस गाउं का नाम है सेवाग्राम आप सबी अगर परिचित हैं इस गाउं से तो बहुत अच्छा है नई तो दो मिनट मैं उसके बारे में एक जानकारी दे दूँ सेवाग्राम वो गाउं है जो महात्मा गांदी की कर्म इस्थली है मात्मा गान्दी का जन्म गाउं आप जानते हैं वो गुजरात में है पोरबंदर गान्दी जी का कर्म गाउं जो है वो महराश्ट में है सेवागरा छोटा सा गाउं है 1936 के साल में गान्दी जी ने इस गाउं में आकर एक आश्रम बनाया उस आश्रम का नाम भी सेवा ग्राम आश्रम है वही से ये अभियान शुरू हुआ जिसका नाम है आजादी बचाओ अंडूले मैं इसी में काम करता हूँ इस अभियान में आने के पहले मैं वेग्यानिक के रूप में, शास्त्रगे के रूप में काम करता था भारत की एक बड़ी संस्था में जिसका नाम है CSIR Council of Science and Industrial Research ये संस्था की एक सहयो की संस्था है जिसका नाम है DRDO Defense Research Development Organization DRDO के बहुत सालों तक डाइरेक्टर रहे डॉक्टर अब्दूल कलाब भारत के राश्ट्रोपती बनने से पहले वो DRDO के डिरेक्टर थी और जिस समय वो DRDO में डिरेक्टर थी उस समय एक जॉइंट प्रॉजेक्ट में मैंने काम किया था CSIR और DRDO का प्रॉजेक्ट था अंतरिक्ष में उपग्रे भींजने के लिए एक बूस्टर नाम की मशीन बनाई जाती है उस मशीन को बनाने के प्रोजेक्ट में लगा हुआ था दो ढ़ाई साथ मैंने काम किया उसके बाद वो छोड़ दिया और उसके बाद ये आजादी बचाओ अंदोलन की जरूरत क्या है आपके मन में प्रोशन आएगा कि अब हमारी देश की आजादी को क्या खत्रा है जो आजादी बचाओ अंदोलन करना पड़ता है कंपणी व्यापार के लिए आई थी आप सभी विद्यारतियों ने भारत का इतिहास पड़ा है उस परदेशी कंपणी का नाम था इस्ट इंडिया उसने भारत में व्यापार के लिए प्रवेश किया था और जिस समय ये कंपणी भारत आई थी उस समय भारत का जो राजा था उस राजा का नाम था जहांगी जहां बीर ने भारत देश में इस्ट इंडिया कमपणी को व्यापार करने का लाइसेंस दिया था और इस्ट इंडिया कमपणी ने गुजरात राज्य के सूरत नगर में एक दुकान शुरू की थी उस एक दुकान से उनकी दूसरी दुकान बनी फिर तीसरी बनी फिर धीरे सौ साल होएं उन्होंने इतना व्यापार किया इतना मुनाफ़ा कमाया कि इस्ट इंडिया कमपनी ने तै किया कि अब भारत देश में ही रहना है वो आये थे व्यापारी बनकर चाहे और काफी बेचने के लिए फिर इस देश के राजा बन गए इस देश के मालिक बन गए और जब इस इंडिया कमपनी का सामराज इस्थातित हो गया हमारी देश पर तब उन्होंने इस देश का लूट करना शुरू किया और लूटने के लिए उन्होंने बड़े-बड़े कानून बनाए नितियां बनाएं, नियम बनाएं और वो loot का सारा पैसा और धन यहां से इंग्लैंड ले गए अंग्रेजी इसींडिया कंपनी ने जब loot इंतुस्तान न की तो भारत का क्या हाल हुआ इसींडिया कंपनी के आने के पहले भारत दुनिया का सबसे जादा संपन्न देश था, समरुद दुशानी देश था एक अंग्रेजी इतिहासकार हुआ उसका नाम है अर्नौल्ड टाइमबी अर्नौल्ड टाइमबी ने भारत देश पर सबसे ज़्यादा रिसर्च किया है शोद किया है उसने भारत देश पर कुछ पुस्तकें लिखी है उन में से एक पुस्तक है जो सारी दुनिया में चर्चित है जिसका नाम है History of British India भारत का इतिहास उसने लिखा है पुस्तक का नाम है History of British India माने ब्रिटेन का जो भारत है गुलामी का उसका इतिहास उसने लिखा है और उसमें उसने उसने उस्तक के सबसे पहले पढ़ने पर शुरू करते हुए ये लिखा है कि अंग्रेजों के और इस इंडिया कंपपनी के भारत में आने से पहले भारत दुनिया का सबसे जादा श्रीमंत देश है और वो कहता है कि दुनिया के देशों की जो अमीरी है अमीरी उसमें भारत सबसे उंचे इस्थान पर दुनिया में मात्र 200 देश हैं उनमें आज से 400 साल पहले भारत सबसे उंचे इस्थान पर है पर कैपीटा इंकम माने प्रतिव्यक्ति आये पर कैपीटा प्रडक्शन माने प्रतिव्यक्ति उत्पादन पर कैपीटा कंजंशन माने प्रतिव्यक्ति उपभोग और पर कैपीटा डॉमेस्टिक सेविंस माने घरेलू बचत ये सब आर्थिक आधारों पर भारत दुनिया का समश्रिष्ठ देश था तौइन भी लिखता है कि दुनिया भर के देशों का सोना, चांडी, हीरे, जवाहरा जैसा बेश्कीमती सामान भारत में आता था और भारत से कुछ भी बाहर नहीं जाता दुनिया भर के देशों से टौइन भी के जो दस्तावेज हैं वो बताते हैं कि दुनिया के बाजार में जितनी वस्तूएं विखती थी उनमें 33 कका वस्तूएं सिर्फ भारत की होती 27 कका वस्तूएं चीन की होती और अमेरिका और इंगलेंड का कोई इस्तान उस समय नहीं था दुनिया में अमेरिका का तो खोज भी नहीं हुआ था तब पर 400 साल पहले दुनिया में कोई जानता नहीं था कि अमेरिका नाम का कौन सा देश है तो ऐसा देश भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा निर्याद करने वाला सबसे ज़्यादा आमंदनी करने वाला देश भारत इसमें अंग्रेज जब आए और East India Company आई तो ऐसा लूटा उन्होंने कि दुनिया का सबसे श्रीमंत देश आज दुनिया के सबसे गरीब देशों में शामिल हो गया एक जमाने में भारत सबसे ज़्यादा संपत्ति वाला देश था आज भारत दुनिया के 200 देशों में गरीबी के हिसाफ से 174 वे नंबर पर है इतनी गरीबी इस देश में आई पहले ये देश सोने की चड़िया था अब ये मिट्टी की चड़िया भी नहीं रहे गया हमारे देश की गरीबी के बारे में आपको छोटी सी जानकारी दूँ एक सो बार्या कोटी की हमारी लोक संख्या है जिसमें 84 कोटी नागरिक भयंदर गरीब हमारी सरकार कहती है कि 84 कोटी भारत वासियों को एक दिवस में 20 रुपई की आमंदनी नहीं होती इतनी गरीबी इस देश की उन 84 कोटी भारत वासियों में 50 कोटी भारत वासियों में इतनी गरीबी है कि उनको एक दिवस में 5 रुपई की आमंदनी नहीं होती और पच्छीस कोटी भारत वासियों की गरीवी ऐसी है जिनको एक बिबस में दो रुपई की आहंदनी नहीं होती है और ये गरीवी इस देश की जो इतनी तकलिफ की स्थिती में है इसी का आज दुश्परणाम है कि हजारों हजारों शेटकरी हर साल आत्मत्या करते हैं इस देश महाराश्प भारत का वो राज्य है जहां सबसे जास्ती शेटकरी आत्मत्या करते है एक वर्ष में महाराश्प में 5600 शेटकरी आत्मत्या करते है महाराश्च का पडोसी राज्य है करनाटर जहां साड़े चार हजार शेटकरी दरवर्षी आतमत्या कर लेते और भारत में 35 राज्य हैं जिन में एक साल में 56 हजार शेटकरी आतमत्या कर लेते गरी भी इतनी बढ़ रगी है बेकारी भी इस देश में आज़ादी जब आई थी 15 अगस्तों 247 को तो चार कोटी भारतवासी बेरोजगार थे अब आज़ादी के साथ साल के बाद 12 से 13 कोटी भारतवासी संपुन बेरोजगार है और 8 कोटी भारतवासी साल में 8 महीने बेरोजगार रहते माने उनको साल में चार महीने काम मिलता है आठ महीने उनको कोई रोजगारी उतलत नहीं हो पाती अगर सरल भाशा में ये कहा जाए तो बीस कोड़ी भारतवासियों को काम की जरूरत है, दरकार है लेकिन उनके पास रोजगारी नहीं है गरीबी है बेकारी है भुकमरी है इसी महराश राज्य में विधर को छेतर में अमरावती नाम का एक जिला है उसके आसपास का एरिया मेल घाट कहलाता है इस मेलगाट छेत्र में दरवर्षी पचास कका बन्म लेते ही मर जाते और इसलिए मर जाते हैं कि उनकी आई दूद पिलाने की स्थती में नहीं होती क्योंकि आई को दूद नहीं बनता, क्योंकि आई को खाने को नहीं बिलता ऐसा महराश्व राग्जी का मिल गाटे लिया है भारत सरकार के मंत्री यह जिनका नाम है स्वास्थ कल्यान और परिवार राग्जी मंत्री उनका ये कहना है कि भारत में जितने बच्चे हर साल पैदा होते हैं उन मेंसे 25 से 30 टका बच्चे ही वजन में बहुत कम होने के कारण पैदा होने के तीसरे महिने तक मर जाते हैं और हमारे ही सरकार के स्वास्त मंत्री का कहना है कि इन बच्चों को पैदा करने वाली जो आई है 35 से 40 तका आई बच्चों को जनम देने के पहले या जनम देते ही मर जाते है क्योंकि आई के शरीर में इतनी ताकत नहीं होती है कि वो प्रसव पीड़ा को बरदाश्ट कर सके क्योंकि खाने को नहीं मिलता है बरदो इस भारत देश में आजादी के 60 साल हो गए है 50 तका लोगों को अभी भी सिक्षा नहीं मिल पाई है साक्षरता नहीं हो पाई है 50 तका लोग अभी भी बिना सिक्षा के है और करोडों विद्यारती हैं जिनके पास फीस नहीं होने के कारण वो इस्कूल नहीं जा सकते हैं विद्याले में एड्मिशन नहीं लेगा है। भारत में 7,32,000 गाओं हैं। इन में से 4,000,000 गाओं में भीज नहीं हैं। इलेक्रिक करेंट नहीं है। मेरा जन्मिस्थान उत्तर प्रोदेश में अलीवर जिले में हैं। मेरे गाओं में आजादी के 60 साल के बाद भी इलेक्रिक करेंट नहीं है। मेरा जन्म जिस गाओं में हुआ है वहाँ बिजली नहीं है, करेंट नहीं है। पूरा जीवन मैंने विद्यार्थी जीवन केरोसिन लेप में पढ़ाई करके बिताया। केरोसिल लेक्ट में पढ़ाई करके मैं इंजिनीरिंग में आड़ेटी कानपूर में गया और वहां से अंटट करके निकला मेरे जैसे भारत में 4 लाख गाओं है जहां बिजली नहीं है करंट नहीं और जिन गाउं में करेंट है, वहाँ दिवस में 14-18 करेंट नए है, सिर्फ 10-17. महराश फप्रिस्टा सारे देश में जीता जानता उधारन। 10 घंटे से जादा करेंट नहीं आता गाउं में. ऐसा हाल हमारे देश में बना हुआ है. साड़े तीन लाग से जादा गाओं हैं जहां चलने को अभी तक सड़क नहीं बन पाई है उन गाओं में अगर कोई बीमार पड़ जाए तो सिर्फ मलने का ही इंतजार कर सकता है क्योंकि सड़क नहीं होने के कारण गाओं के मरीज को शहर लाना बहुत सब्बर होता है ऐसा भारत है आज़ादी के साट साल बीथ गए हैं इस साट साल में हिंदुस्तान की सरकार में ग्यारे पंचवारशित योजनाएं बनाई हैं एक पंचवारशी की योजना में 10 लाख कोटी का खर्च होता है 11 पंचवारशी की योजनाओं में 110 लाख कोटी रुपए खर्च हो चुका है फिर मी गरीबी मिठती नहीं है, वेकारी मिठती नहीं है, भुक्मरी मिठती नहीं मैंने एक बार गणित का हिसाब निकाला था कि 110 लाख कोटी रुपए जो सरकार ने अभी तक खर्च किया है पंचवार्शिक योजना में एक छण के लिए आप कल्पना करिए कि भारत में सरकार नहीं होती थोड़ी देर के लिए कल्पना करिए पुढ़ारी नहीं होते, सरकार नहीं होती, राजकिय पक्ष नहीं होते और 110 लाख कोटी रुपए देश के विकास पर खर्च किया जाता तो हिंदुस्तान का एक एक गरीब आदमी लगपती हो जाता लेकिन चुकी हमारे देश में हराम खोर राजकिय पुढ़ारी है और इन राजकिय पुढ़ारियों की हराम खोरी के बारे में आप सब जानते हैं मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है तो अब तक 110 लाख कोटी रुपए जो खर्च हुआ है पंचवारशित योजनावों में उसका 85 तका इन हराम खोर पुढ़ारियों के घरों में गया है या उन्हें के खातों में गया है या उन्हें में अपने उपर खर्च के मैं पिछले 15 सालों से एक काम में लगा हुआ हूँ कि भारत के जो ब्रश्चाचारी राज्च के पुढ़ारी है इन्होंने कितनी संबत्ती बनाई है पिछले 60 साल तो अब तर 419 पुढ़ारियों का मेरे पास डिटेल आया है बायो डेटा बहुत डिटेल मैंने इकठा किया उन में से महराश्च के भी कुछ पुढ़ारी है आंध्रा के हैं तमिलनाडु के हैं केरल के हैं उत्तर प्रदेश के हैं 419 पुढ़ारी है यह पुढ़ारी आज से 15 साल पहले सड़क पर खड़े होकर भाजी बेचते थे ध्यान से सुनना इसको 15 साल पहले सड़क पर खड़े होकर या तो भाजी बेचते थे या सिम्यमा का टिकट ब्लेक करते थे या चाय की दुकान चलाते थे या पान का ठेला लगाते थे यह 419 पुढ़ारी 15 वर्ष पहले इनकी जेव में 2 रुपया नहीं होता था जिससे यह चाय खरीद के पी सकें और आज इन 419 पुढ़ारियों के पास पूरे देश में 45 लाख कोटी रुपय की संपत्ति है आप इन पुढ़ारियों से पूछो 45 लाख कोटी कहां से आया तो कहते हैं भगवान में दिया यह भगवान बड़ा बेइमान है उनको यह देता है मुझे नहीं देता आपको नहीं देता गरीगों को नहीं देता भुखमरे को नहीं देता मुफलिसी वालों को नहीं देता इन पुढ़ारियों को ही लेता है और इन 419 पुढ़ारियों में कई पुढ़ारी ऐसे हैं जो रात को विस्तर पर सोते हैं तो हजार हजार के नोटों की गड़ी लगाके उसके उपर चादर बिचा के सोते हैं नीद नहीं आती उनको, नोटों की गंडी के नीचे ही नीद आती है। इन पुढ़ारियों ने इस देश का सत्या नाश कर दिया। मुझे बहुत दुख है ये कहते हुए कि 1947 के पहले इस देश में गोरे अंग्रेज लूट रहे थे। अब 15 अगस 1947 के बाद इस देश में काले अंग्रेज इस देश को लूट रहे थे। चोटा सा देश है। वहां की 37 बैंकों में भारत के 419 ब्रश्टाचारी पुढ़ारियों का एक हजार अबज डॉलर जमा है। वन थाउजन बिलियन डॉलर्स एक डॉलर में 40 रुपए होते हैं तो एक हजार अबज डॉलर का मतलब होता है चालीस लाट कोटी रुपए है। यह इनोंने भारत में से लूट लूट कर विदेशी बैंकों में रखा है। मेरे मन में एक योजना चल रही है आजकल जो सारा देश मदद करे तो इस योजना को मैं करना चाहता हूँ इस देश में कि जिन पुढ़ारियों ने भारत का धन रूट कर विदेशी बैंकों में रखा है। इस धन को भारत में वापस लाया जाया। और इसको भारत की राष्ट्री ये संपत्ती घोशित कराया जाया। अगर ये एक हजार अबज डॉलर का धन भारत में वापस आ गया और इसको राष्ट्री ये संपत्ती जाहिर करा दिया तो चालीस लाग कोटी रुपए देश को मिलेंगे और ये इतनी बड़ी रकम है कि इससे सोना खरी दिया जाए तो भारत के एक एक गाउं की सड़क पर सोने की चादर बिछाई जा सकते हैं। मैं आप से कहने ये आया कि भारत गरीब नहीं है। भारत के हराम खोर पुढ़ारी गरीब है जोनों ने लूट लूट कर इस देश को गरीब बना दिया। जो लूट खोर होता है उसको मैं गरीब कहता। क्योंकि अगर वो मानसिक रूप से गरीब नहीं होता तो लूट कोरी क्यों करता। तो ये मानसिक रूप से गरीब पुढ़ारियों ने इस देश को गरीब बना दिया है। देश गरीब नहीं है यहां के पुढ़ारियों ने गरीब बना दिया। और अब मैं आपसे जो कहने आया वो ये कि ये पुढ़ारियों ने देश को गरीब बनाने के लिए और इस देश की लूट बढ़ाने के लिए वही काम फिर से शुरू कर दिया है जो 400 साल पहले मुगल बादशाह जहांगीर ने किया था आप जहांगीर ने क्या किया था थोड़ी देर पहले बताया एक अंग्रे जी इस्ट इंडिया कमपणी को भारत में बुलाया था और जहांगीर ने उस कंपणी के साथ समझोता किया था कि आप भारत में आईए लूट करिए पैसा कमाईए थोड़ा सा मुझे भी दे दीजे बाकी लंदन लेके जए तो इस्ट इंडिया कंपणी आ गई और एक इस्ट इंडिया कंपणी ने आकर 400 साल लूटा अब आज़ादी के साथ साल के बाद 2008 में जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो आज के पुढ़ारियों ने हजारों परदेशी कंपणीों को बुला लिया है उनको लूटने का लाइसेंस दे दिया है और उनका एक ही नारा है कि लूटो थोड़ा बहुत हमको भी दे दो तो अब भारत में क्या हो गया है साड़े चार हजार परदेशी कंपणी आ गई है वो इस देश को लूट रही है इन कंपणीों के कुछ नाम है जैसे पेपसी कोला कोका कोला कॉल गेट पामुले प्रॉक्टर इंगेंबल रेकेट इंग कोलमें जॉंसन इंग जॉंसन सीवा गाईगी मैक डॉनल्ड केंटकी फ्राइड चुकर ऐसी साड़े चार हजार परदेशी कंपणीया हमारे उढ़ारियों ने इनको लाइसेंस दे दिये हैं ये कंपणीयों ने भारत में अपने कार खाने लगाए हैं फैक्टरियां बनाई हैं उन में कुछ वस्तुएं ये बनाते हैं उन वस्तुओं का टीवी पे जाहिरात कराते हैं वो जाहिरात आप और में हम रोज देखते हैं थोड़े दिन में वो जाहिरात हमको इतने पसंद आते हैं कि हम वही बस्तू खरीदते हैं जो हमने जाहिरात में देखी और जैसे ही हम परदेशी बस्तू खरीदना शुरू करते हैं जाहिरात देखकर तो इस देश का दर वर्षी दो लाट कोटी रुपई का नुकसान हम कराते हैं कैसे होता है ये सारा खेव मैं आपको एक उधारेंट से समझाता हूँ आप कभी भी टीवी चैनल सुच ओन करिये और आपको बात भी देखनी है बात भी तो कोई चैनल शुरू करिये आज तक शुरू करिये एंडी टी भी शुरू करिये स्टार न्यू शुरू करिये कोई भी चैनल शुरू करिये तो आप देखेंगे कि उस चैनल में दो मिनट बात भी आती है और तीन मिनट जाहिरात आता है पहले बात मी फिर जाहिराद, फिर बात मी फिर जाहिराद, फिर बात मी फिर जाहिराद, अंत में क्या होता है, बात मी भूल जाती है, जाहिराद याद हो जाता है मैं किसी को भी पूछता हूँ आपने कल क्या बात भी देखी कहते हैं माइती नहीं फिर मैं उसको पूछता हूँ आपने कल जाहिराथ क्या देखा ओपट से बोलता है ठंडा मतलब देखें आप भी बोल हुए बातनी याद नहीं है जाहिराथ याद अब ये जाहिरात क्यों याद हो जाता है और बात्मी याद क्यों नहीं हो पाती है कारण ये है कि बात्मी हर घंटे दो घंटे में बदल जाती है नई बात्मी आ जाती है लेकिन जाहिरात बदल नहीं होता वो एक दिवस, दस दिवस, एक महिना, एक बरस, दो बरस, दस बरस, एक ही चलता है थंडा मतलब कोका कोला, थंडा मतलब कोका कोला, थंडा मतलब कोका कोला तो चुक्कि जाहिरात बदलता नहीं, याद हो जाता है याग हो जाए तो फिर बाजार में जाकर हम वही वस्तू खरीदते हैं जो जाहिरात कर देखा मानि हम कोका कोला पीते हैं फिर पेपसी कोला पीते हैं किसी को भी पूछो भाई क्यों पी रहे हो कोका कोला तो कहते हैं आमिर खान कहरा इसलिए पी रहे सल्मान खान कह रहा इसलिए पीर है शारुख खान कह रहा इसलिए पीर है अब आमिर खान क्यों कहता है ये ठंडा मतलब कोका कोला एक बार मैंने ये जानने के लिए आमिर खान को इमेल किया कम्प्यूटर के माध्याम से उसको एक पत्र लिखा और आमिर खान को मैंने एक प्रश्ण किया Do you drink Coca-Cola? क्या तुम Coca-Cola पीते हो? तो आमिर खान ने मुझे उत्तर दिया I do not drink Coca-Cola मैं पीता नहीं हूँ Coca-Cola I only advertise Coca-Cola मैं सिर्फ उसका जाहिराद करता हूँ मैं उसको पूछा तुम जाहिराद क्यों करते हो? तो उसने का साथ कोटी रुपए मिलता है ठंडा मतलब Coca-Cola बोलने का साथ कोटी आमिर खान ने मुझे बताया तब माहिती हुआ मैं तो फिल्म देखता नहीं उसने का कि मैं एक वर्ष में एक फिल्म बनाता हूँ और उसमें तीन कोटी रुपए मिलता है एक वर्ष में तीन कोटी की आमंदनी है और ठंडा मतलब Coca-Cola पांच मिनिट बोलता हूँ तो साथ कोटी की आमंदनी होती है तो उसने का आजकल मैंने फिल्म बनाना कम कर दिया है क्योंकि उसमें पैसा कम है और ये ठंडा मतलब Coca-Cola ये शुरू कर दिया है क्योंकि इसमें पैसा जादा फिर मैंने आमिर खान को एक बार पूछा कि तुम पीते क्यों नहीं हो Coca-Cola जाहिराद क्यों करते हो तो उसने का जाहिराद तो पैसे के लिए करता हूँ पीता इसलिए नहीं हूँ कि ये पीने लायक नहीं मैं पूछा क्यों नहीं है पीनिल है तो उसने का मेरा डॉक्टर मना करता है इसको नहीं पीना मैं उसको पूछा क्या कहता है तुमारे डॉक्टर तो कहता है मेरा डॉक्टर कहता है this is highly acidic मतलब क्या है कोका कोला में जास्ती acid है इसलिए आमिर खान का डॉक्टर उसको बोलता पीना नहीं नहीं तो इससे एसिडिटी हो जाएगी हाइपर एसिडिटी हो जाएगी थोड़े दिल में अलसर हो जाएगा पेप्टिक अलसर हो जाएगा और अंत में कैंसर हो जाएगा और मर जाओगे इसलिए आमिलखान पीता नहीं दूसरों को पिला ने जाच किया उन्होंने बताया कि पेपसी और कोका कohlला ने जो एसिड है उसका नाम है में पिक बनता है हार्पिक आपने जाना है कि संडा साफ करने वाला जो हार्पिक है वो फॉस्वेट पॉस्फोरिक एसिट कोका कोला भी बनता है और जिम ग्रहयानिकों ने जाच किया उनों ने कहा की संडा साफ करने वाले हार्टुक में जितनी मात्रा में ऐसिड है अएसिड की मात्रा पत्हा है कैसे जानते हैं पी एच पी एच नाम सुना है पीएच वैल्यू पीएच वैल्यू उसमें कहा कि पेपसी कोला कोका कोला का पीएच वैल्यू है 2.4 दो देशमलब 4 और मैंने एक दिन हार्पिक का पीएच वैल्यू निकाला वो भी 2.4 ही है तो मुझे एक आइडिया आया कि हार्टिक से संडास साफ हो सकता है तो पेपसी से भी होना चाहिए को यह डिवस मैंने मेरी आई वा को ऑफ़ करें से सब्सक्राइब मैंने का इसका जो पैसिविटी है यह हार्पिक के बराबर है तो मेरी आई यह सब समस्ती नहीं है क्योंकि वह स्कूल नहीं बस उसमें इतना जरूर मान लिया कि हाँ ठीक है करके देख लेना तो मैंने आई को का तीस दिवस संदा साफ नहीं करें इसको गंदा होने कि तभी त कि फिर क्या हुआ मैं एक वाटम पैसी खोला खरीद के लाया एक बॉटम को का कोला लाया दोनों को मैंने आपस में मिलाया फिर प्र टॉइलेट पोड पर उसको घिराया और दो मिनिट के बाद टॉइलेट परट को पानी से साफ किया तो टॉइलेट पॉड़का ज़ग सप एक दम white and white एक दम need and clean cleaner अम मुझे बहुत दूख होता है कि भारत में कुछ पढ़े लिखे सुसिक शित लोग ये toilet cleaner पीते हैं गटा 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 और जास्ती पढ़े लिखे लोग जास्ती पीते हैं educated idiots उनको मैं करता हूँ वो engineer है, doctor है और जो सुसिक्षित है वो इडियेट है पेपसी पीता है कोक पीता है घर में आने वाले महमान को भाजू में पहता है कुछ मेहमान अपने घर में ऐसे आते हैं जो घुस्ते ही कहते हैं ठंडा लाओ माने टॉइलेट पिलाओ हमको अभी लाओ ऐसा धंदा चाहिता है अब मैं आपको एक सीरियस माहिती देना चाहता हूं यह जो पेप्सी कोला है यह जो कोका कोला है इसको बेचने के लिए अमेरिका की कमपनी भारत में आई है कमपनी का नाम भी यह है पेप्सी कोला और कोका कोल यह दोनों अमेरिका की कमपनी ने भारत में कई गाओं में अपना कार खाना लगाया फैक्ट्री आप अगर यहां से पुणे जाओ ना पुणे तो पुणे के बाजू में गाओं है पेर तो एक बाटली कितने में बनता है? उसने का 70 पैसे में बनता है तो मैं दिमाग भूंगे हैं मेरा 70 पैसे में उसने का हाँ ये बाटली 70 पैसे में इसलिए बनता है कि ये बाटली में पानी है पानी फोगट का मिलता है हमें सरकार हमसे पानी का पैसा नहीं लेती फिर इस पानी में हम कुछ केमिकल मिलाते हैं वो केमिकल बहुत सस्ते आते हैं कोई केमिकल दो पैसे का, कोई पाच पैसे का, कोई दस पैसे का कुल केमिकल मिलाकर सत्तर पैसे खर्च होता है फिर सरकार इस पर एक रुपई टैक्स लेती है हम से फिर तीस पैसे जाहिरात का हम खर्च करते हैं तो एक बाटली बनाने पर दो रुपई खर्चाता है वो बाटली कलम बोली में बारे रुपई का बेचते हैं बनाते हैं दो में, बेचते हैं बारे में तो company को मुनाफा होता है नफा होता है 10 रुपए इसका अर्थ ये हुआ कि कलम पोली के किसी भी नागरिक ने एक बाटली Coca-Cola पिया तो 10 रुपए भारत से अमरीका को दिया 800 कोटी बाटली पीते हैं Coca-Cola की Pepsi-Cola और हर साल एक वर्ष में 7,000 कोटी रुपए अमेरिका को देते हैं एक वर्ष में 7,000 कोटी गया दो वर्ष में 14,000 कोटी तीन वर्ष में 21,000 कोटी पंद्रे वर्ष से ये धंदा चल रहा है Coca-Cola तो पंद्रे वर्ष में एक लाग कोटी रुपए भारत से अमेरिका चला गए ये एक लाग कोटी रुपए इतनी बड़ी रखम है जिसमें कम से कम 10,000 इंजिनिरिंग कॉलेज बन सकते तो महराश्ट राज्जी के 19,000 गाओं की सड़क सोने से बन सकते एक लाग कोटी रुपए की रखम भारत से अमेरिका चली गई क्या करने से कोका कोला पीने से अब जिन्होंने कोका कोला पिया उन्होंने देश को एक लाग कोटी रुपए का नफसान करा दे अब आगे क्या हुआ कि हमने कोका कोला पिया पैसा अमेरिका चला गया अमेरिका ने ये पैसा पाकिस्तान को दान में दिया क्योंकि अमेरिका और पाकिस्तान की दोस्ती है, मित्रता है भारत और पाकिस्तान की दुश्मनी है अमेरिका और पाकिस्तान में दोस्ती है तो हमने कोका कोला पिया, पैसा अमेरिका गया अमेरिका ने पाकिस्तान को दे दिया दान में पाकिस्तान सरकार ने वो पैसा त्रासवादी संगठनों को दे दिया दान लशकर-े-तयवा, जैश-े-महंब, हरकत-ुल-ंसार, हिजबुल-मजाइदी, जम्मु कश्मीर लिबरेशन फरंट, ऐसे सो से ज़्यादा त्रासवादी संगठन उनको पैसा दिया पाकिस्तान सरकार ने, पाकिस्तान सरकार को पैसा दिया अमेरिका की सरकार ने अमेरिका की सरकार को पैसा दिया उन भारत मासियों ने, जिन्होंने कोका कोला पी रहा है, वो अपना पैसा दुश्मन को दे रहा है, और बोलता है भारत माता की जै, पैसा दुश्मन को दे रहा है, कहरा है भारत माता की जै, कैसे होगा, भारत माता का तो पराजे होने वाल पैसा अमेरिका जा रहा है, अमेरिका पाकिस्तान को दे रहा है, पाकिस्तान तरासवादियों को दे रहा है, तरासवादियों उस पैसे से बम बना रहे हैं और वो बम मुपई में लाकर ब्लास्ट कर रहे हैं, और उस बम ब्लास्ट में हमारे भाई बहन मर रहे हैं, पिछले पंद्रे सालों में आतंग वादियों ने भारत में जितने बंब लास्ट किये हैं उन्हें 64000 भारतवासी मर गए पारवार कोका कोला पिये तो अंतडियों का कैंसर होता है तो वो दूसरा नुकसान हमको होता है बारत में एक बहुत बड़ा वैग्यानिक संस्थान है उसका नाम है CFTRI Central Food for Technology Research Institute ये संस्थान करनाटक में है मैसूर में इस संस्थान के डिरेक्टर है प्रोफेसर एंपी प्रकाश बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं डॉक्टर अब्दु प्रकाश को एक बार मैंने कहा कि ये पैसी कोका कोला की जांच करके ये बताईए कि इसमें Phosphoric Acid के अत्रे तोर क्या मिलाया है तो उन्होंने कि आट मैने के बाद उन्होंने बताया कि पैसी और कोका कोला में 14 तरह का विश्च या जहर मिलाया जाता और उसका नाम सुने तो वो पेपसी कोग में मिलाई जाता है पेपसी कोग में उसका नाम है एंडो सलपान ये जन्तुनाशक आउशद है जिसको शेटकरी समाज स्प्रे करता है शेटे एक आउशद इसमें मिलाई जाती है मेला थियान फिर एक आउशद मिलाते हैं काई क्रोमेट फिर एक मिलाते हैं मोनोप्रोटोफॉस ये जो आउशद है वो वही है जो गुड़नाइट में होता है गुड़नाइट आपने देखा उसमें जो जनतुनाशक आउशद है वो पेपसी कोप में भी मिला मैंने प्रोफेसर एम्ली प्रकाश को एक दिन पूछा कि इतने खतरना जहरिये केमिकल, मोनोप्रोटोफॉस, डाई क्रोमेट, एंडोसलफान की पुछा था उनसे कि आप इसमें कोका कोला और पेपसी कोला में डी डी टी क्यों मिलाते हैं एंडोसलफान क्यों डालते हैं बताया नहीं उन्होंने जवाब नहीं दिया तब मैंने प्रॉफसर प्रकाश को का कि अब क्या करें तो उनका ऐसा करो इस कंपोनी के खिलाफ एक केस कर दो तो यह सब आयेंगे बतानी के लिए तो हमने भारत देश में राजिस्थान का जो उच्छ ने आयले है जैपुर में वहाँ पर एक केस कर दिया कंपोनी के खिलाफ और जैसे ही हमने केस किया तो कंपोनी के सारे अधिकारी कोर्ट में आ गए हाई कोर्ट ने उनसे पूछा तब उन्होंने आकर कोर्ट में बताया कि हमारी एक मजबूरी है वो मजबूरी यह है कि जब हम यह बाटली भरते हैं कोका कोला की तो बाटली भरने के 48 मिनट के बाद इसमें जन्तू उत्पन्न हो जाते हैं और यह जन्तू की संख्या हर 48 मिनट में बढ़ती जाती है और हमारी जो बाटली बनती है और बाजार में जब बिक्ती है तो इसमें 90 दिन खतम हो जाते हैं बने बाटली बनने से बिक्ने तक 90 दिन का समय लगता है तो तीन महिने में बाठट़ी में इतने जनदु आ जाते हैं कि कोई भी आँकों से देख सकता है. तो कोई देख लेगा जनदुओं को तो पिएगा ने. इसलिए इन बाठट़ी ओमें हम जन्तुनासक उश्चन दिला देते हैं. ताकि जन्दू मरते रहें और कोई भी पीएगा तो तो ननका फिर वो उसकी समस्या है जो पीएगा इतना खतरणा और एक सेंटिस ने यहां तक कहा है रिकोर्ट में कि पेप्सी और कोका कोला का इंजेक्शन भरके इंजेक्शन आता है ना जिसमें दवा नहीं भरना पेप्सी कोला भरना और किसी भी व्यक्ति को इंजेक्ट कर दो ब्लड में तो 15 मिनट में उसको हर्ट अटेक आज़ागा और एक मेंग्यानिक ने यह कहा है कि रोज अगर एक बाटली दो बाटली कोई भी पेप्सी पीता रहे तीसरे साल में उसको नपुन सकता आ जाएगी क्योंकि उसमें क्यमिकल इतने ख़तर ना अब एक तरफ पेप्सी कोग मिटने का पैसा अमेरिका जा रहा है दूसरी तरफ हमारे शरीर को 48 रोग पैदा होने की शक्तिता है ऐसा पेपसी और कोका कोला बेचने का धंदा आमिर खान करा रहा है सलमान खान और शारुप खान करा रहा है और ये सब खेल देश में चल रहा है जिसका नुकसान भारत माता को हो रहा है आपको हो रहा है और जिसका फाइदा तरासवादियों को हो रहा है आप तरासवादियों से रोज परेशान हो रहे हैं उनको पैसा पाकिस्तान से मिल रहा है पाकिस्तान को पैसा अमेरिका से मिल रहा है अमेरिका को पैसा भारत के वो लोग दे रहे हैं जो पेपसी और कोका कोला पी रहे हैं अभी आप विद्यारतियों से मैं एक प्रश्र पूछना चाहता हूं कि प्रेप्सी कोला पीना चाहिए तो मैं आपको बोलूगा कि आप भारत माता के सबसे बड़े दुश्मन हैं और देश द्रोहिए तो आप बोलेंगे फिर हम क्या पीए पीने के लिए सबसे अच्छा है उस का रस पीजे संत्रे का रस पीजे मुसम्मी का रस पीजे आपको कुछ मिलता है अच्छा तो द्राक्ष का रस पीजे गाजर का रस पीजिए, टमाटर का रस पीजिए, कुछ नहीं मिलता तो लिंबू की शिकन जी पीजिए नारियल का पानी पीजिए, वो भी नहीं मिलता है तो मिट्टी के घड़े का पानी पीजिए वो पेपसी कोक से अच्छा है क्वालिटी में और कीमत में सस्ता है आप सब भारतवासी अगर ये बात मान लें कि पेपसी कोक ना पिये तो एक वर्ष में देश का साथ हजार कोटी रुपए बचेगा उतने ही रुपए से उस का रस पिये तो साथ हजार कोटी रुपए का उस का रस बिकेगा साथ हजार कोटी का अगर उसका रस बिखेगा तो दरवर्षी शेदकरी समाज को जो उस उत्पन करता है उसको साथ हजार कोटी रुपए का लाब होगा और मैंने एक दिन जोड़ा है हिसाथ कि दस वर्ष में हिंदुस्तान का हर शेदकरी जो उस उत्पन कर रहा है वो कोटी-पती हो जाएगा और फिर कभी भी आत्महत्या करने का काम नहीं करेगा तो भारत के शेतकरी को श्रीमंत बनाएए शेतकरी को कोटी-पती बनाएए ताकि वो आत्महत्या ना करे इसलिए उस का रस पीजिए पेपसी को कभी मन पीज़े उसका रस ना मिले तो संत्रे का रस पीज़े तो भी मुनाफ़ाश शेतकरी कोई मिलेगा संत्रे का रस ना मिले तो मुसंभी का रस राक्ष का रस पी लीज़े तो भी पैसा शेतकरी को मिलेगा माने ऐसा सॉट ड्रिंग पीज़े जो भगवान का बनाया हुआ और शेतकरी को लाब पहुचाने वाला करेंगे और अगर आपने ये किया तो एक बहुत बड़ी क्रांती इस देश में हो जाएगी जैसे कभी 1857 में इस देश में हुई थी 1857 की क्रांती जिनोंने की उनको हम बड़े श्रद्धा से याद करते हैं नाना सहाग पेश्वा, तातिया टोपे, जासी किराली लक्ष्मिवाई, नाना फड़नवीस, वासदे बलवन फड़के ये सब क्रांथिकारियों को हम श्रद्धा से याद करते हैं क्योंकि इनोंने भारत में एक क्रांथी की थी सन 1857 आप अगर 2008 में कोई दूसरी क्रांथी करेगे तो आपके आने वाली फीडी आपको इतनी ही श्रद्धा से याद करेगी कि कभी भारत के विद्यार्थियों ने एक क्रांती की थी जिसमें शेतकरी समाज को पैसा मिला था और पेपसी कोप का पैसा इस देश में रुका था विदेश जाने से तो आपको भी इतिहास में ऐसे याद करेंगे ये संधिक आपके पास है आप अपने जीवन में एक संकल्क लेकर इसको पूरा कर सकते अब आप एक आखरी प्रश्ण पूछेंगे कि भारत की सरकार को ये माहिती नहीं है क्या कि कोट में हमारा केस अभी चल रहा है तो भारत के प्रधान मंत्री की तरफ से जो वकील आया सुप्रीम कोर्ट में उसको सुप्रीम कोर्ट में पूछा कि प्रधान मंत्री को ये पूछो कि उन्होंने पैप्सी और कोका कोला को लाइसेंस क्यों दिया प्रधान मंत्री कौन है मालूम है डॉक्टर मनमोहन सिंग यही यक्ती थोड़े दिन पहले देश में वित्य मंत्री भी थे 1991 में जब नर्सिमा राव प्रधान मंत्री थे और इन्होंने ही पेप्सी और कोका कोला को लाइसेंस दिया है डॉक्टर मनमोहन सिंग उस पर हस्ताक्षर इनी के हैं उसकी फोटो कापी मेरे पास है तो मैंने सुप्रीम कोड को वो पेपर्स दिये कि डॉक्टर मनमोहन सिंग ने साइन किये है और लाइसेंस दिया है पेप्सी कोड को तो मनमोहन सिंग को पूछा जाए कि उन्होंने क्यों किया ऐसा तो मन्महन सिंग की तरफ से सुप्रीम कोट में जो जवाब आया वो सुनने लायक है हमारे देश के प्रदान मंत्री ने कहा कि मैंने पेप्सी और कोका कोला को लाइसेंस दिया है बहुत बड़ी मजबूरी में खुशी से नहीं तो मजबूरी क्या है तो प्रदान मंत्री ने कहा कि भारत की सरकार ने 1991 के साल में अमेरिका से कर्ज लिया था इतनी जरूरत थी कि भारत देश का खजाना विल्कुल खाली हो गया था और भारत की सरकार ने खजाने का सोना भी वेच लिया था 47 मीटरिक टल तो मन्मावन सिंग ने कहा कि हमारे पास कोई विकल्प नहीं था हजाने का सारा सोना विख चुका था पैसे हमारे पास दे नहीं हमको कर्ज चाहिए था हमने अमेरिका से कर्ज मागा अमेरिका ने हमारे उपर शर्त लगाई कि जब तक Pepsi Coke को लाइसेंस भारत में आप नहीं दोगे हम करज नहीं देंगे तो इस मजबूरी में हमने करज देंगे तो Supreme Court में प्रदान मंतरी उर्ड को कहा कि आपने इनको लाइसेंस दिया है तो अब इनका लाइसेंस रद्द कर दो तो प्रदान मंतरी कह रहे हैं कि ये मैंने कर सकता क्यों तोलनिका करजे की शर्त है कि जब तक ये करज हम अमेरिका को वापस नहीं करेंगे तब तक Pepsi Coke का लाइसेंस रद्द नहीं होगा तो ये समस्या है प्रधानमंत्री की, फिर ये समस्या को ले कर मैं भारत के दाश्रुपती को मिला था, जो अभी भूदपूर राश्रुपती है causal की जिनका नाम है, डॉक्टर अबडुलकला, उनको मैंने कहा कि देखिए, ऐसी समस्या आ गई है, प्रदान मंत्री कहते हैं कि जब तक हम कर्ज वापस नहीं करेंगे अमेरिका का मैंने सुप्रीम कोर्ट में मुकर्मा तो कर दिया है इसका फैसला तो जो आएगा सो आएगा लेकिन देश में क्या करना चाहिए तब उन्होंने मुझे बहुत सुन्दर अंग्रेजी ने कहा यू शुद वॉक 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 एंड टॉक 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 तुद इच एड़ी कॉर्टर ओस डिस करीजी तो भारत के एक एक गाउं में जाओ लोगों को यही माहिती दो जो तुम मुझे दे रहे लोगों को यह माहिती जितनी जादा मिलेगी उतना जादा लोग पेपसी को पीना बंद करेगे उसका वहिश्कार करेगे तो कंपणी का धंदा खतम हो जाएगा तो यह कंपणी भारत से भाग जाएगी प्रधानमंत्री भारत देश का ये कंपणी को नहीं भगा सकता लेकिन करोडों भारतवासी इस कंपणी को भगा सकते हैं इसलिए मैं आपके पास ये कहने के लिए और आप याद रखिएगा कि हमें ये पेपसी और कोग कंपणी को ऐसे ही भगाना है जैसे हमने इस्ट इंडिया कंपणी को भगानी के लिए हमारे देश में एक बड़े क्रांतिवी राये ते जिनका नाम था लोगमान निबाल गंगादर तिलक पुणे में उन्होंने एक आंदोलन शुरू किया था 1905 में उसका नाम था स्वदेशी आंदोलन और टिलक गाउं गाउं जाते थे और लोगों को कहते थे कि अंग्रेजों को भगाना है तो अंग्रेजी वस्तू का बहिश्कार करो अंग्रेजी कापड पहनना बंद करो अं सित्रों को आगे बढ़ाया था और अंग्रेज 1947 में बारत से बाग सकते हैं तो पेप्सी और तोका कोला भी भागेगा बस आपका सहकार चाहिए सहयोग चाहिए और वो सहकार इस रूप में चाहिए कि आप कभी पेप्सी को फीला नहीं किसी को किलाना नहीं मुफत में भी को पीसी महिती आपको और देना चाहता हूं कर तीवी सी को कउम इसको भी बहगाना कर रही है यह टूट कैस्त में और बीवी पर जाहिरात ऑप उसका और टीवी पर जाहिरात में कहते हैं कि कॉल डेट best quality paste है इससे दासों की बद्बू दूर होती है दांतों की सडन दूर होती है इसमें calcium मिलाया हुआ है इसमें phosphorus भी है वगएरा वगएरा ऐसे जाहिरात आते हैं एक बार call gate company को मैंने पत्र लिखा और पूछा कि आपके tooth paste में calcium कैसे मिलाते हैं तो उसकी अधिकारी ने कहा कि हम calcium दिलाते नहीं है हम तो एक ऐसी वस्तू से call gate बनाते हैं जिसमें calcium होता तो मैंने पूछा वो वस्तू क्या है तो उन्हें ने का वो वस्तू है डूकर की हटिया सूर की हटिया पिक बोल्स मैंने उनको पूछा ये डूकर की हटिया कहा से लाते हैं तो उन्हें ने का भारत में बहुत मिलती है कहां मिलती है तब उस company ने बताया कि भारत में 3600 कसाई खाने चलते हैं जहां दर रोज 14000 डूकर कटते इनका मास उत्पन होता है उसको बाजार में एक company खरीदी करती है और जो company डूकर का मास खरीदी करती है उसका नाम है MacDonald और वो डूकर के मास से बनाती है पीशा उससे बनता है burger फिर बनता है hot dog फिर बनता है cold dog और पढ़े लिके idiot class के लोग इसको गफर गफर खाते है डूकर के मास का पीशा बर्गर आप ध्यान देना सुसिक्षित नागरिक ही पीशा खाता है असिक्षित नागरिक नहीं खाता वो जवारी की भाखरी खाता वो पीशा और बर्गर खाता है डूकर के मास का बनाया हुआ फिर कहता गर उसे कहो हम हिंदू हैं डूकर का मास खा के कहता हिंदू है और यह जो डूकर का मास है जिससे पीशा बरगर बनता है इस डूकर के मास में से तेल निकाला जाता है जिसको फिक पैलो कहते है उस तेल से मैगी बनती है मैगी और भारत में बहुत सारे बच्चे अपनी आई को कहते हैं मम्मी मम्मी भूक लगी मम्मी कहते हैं बस दो मिनट महगी तो महगी बनती है, पीजा बर्गर बनता है मास बिख जाता है उसके हट्टियां क्या कहा जाती है हट्टियों को कॉल्गेट कंपनी खरीती है हट्टियों को सुर्य प्रकाश में सुखाया जाता है फिर मशीन में डाल कर पाउडर बनाया जाता है फिर उस पाउडर से कॉल्गेट बनता है कई लोगों को मैंने देखा है उपवास करते हैं दस-दस दिन का उपवास करते हैं गणपती उत्सम में दस दिन उपवास करते हैं पानी भी नहीं पीते हैं कि वियंटि अब टो आपको मेरी दूसरी विदंटी है कि आप यह कॉल्गेर लगाना तो आप मूलेंगे कों। 24 लगाना कई हुपश Ο नेंट बंता है तो मशी की हड्डियों से, तो आप बोलेंगे क्लोज अप लगाना, plaintा है गाई की हड्डियों से, तो आप बोलेंगे कौन सा पेस्ट लगाना, मेरी बात माने तो कोई कोई पेस्क मत लगाएं हैं ओनोस में पेस्क मत लगाना लिंबड़ा के दातं से कड़vous guest एक्स फ्री कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है एक्सपाइड कुछ भी नहीं है गाउं गाउं गली-गली कडू लिंग की काड़ी मिलती है उससे दात घिजना तो दात मजबूत होंगे पैसे बचेंगे और मुनाफा शेतकरी समाज को मिलेगे पचास लाग शेतकरी नागरिकों को काड़ी बेचने का रोजगार मिलती है आप कभी मुंबई जाते हैं मुंबई मुंबई के सभी रेलवेस स्टेशन में कडू लिंग की काड़ी मिलती है एक रुपाई की दो दो रुपाई की तीन दादर में मिलती है गाट कोपर में मिलती मईंबबोली में कैसे मिलेग आप अर्त शास्त्र का एक नियम है कि मांग करो तो पूर्ति होगी है उन्ह भाड़ि काड़ी के ओध determination तो रोजगारी मिलेगे और एक फाइदा क्या होगा कडूलिम की काड़ी करेंगे तो पहले चबाना पड़ता है उसमें से रस निकलेगा कडूलिम का रस अगर आपने थोड़ा भी पी लिया तो जीवन परियंद कभी डाइबिटीज नाम का रोग नहीं होगा गुड़ी पड़वा एक जन्वरी नहीं है गुड़ी पड़वा याद रखना इसको एक जन्वरी क्रिश्यन लोगों का नया वर्ष है हम हिंदुस्तानियों का नया वर्ष है गुड़ी पड़वा अच्छा गुड़ी पड़वा के दिन प्रसाद बनाते हैं बनाते कि नहीं उसमें कडू लिन के पान के प्रसाद नहीं बनता क्यों? पुने में एक बहुत पुराने वैदे हैं आयुर वेदिक चिकित सक वैदे नाड़ी परिशन उनका बहुत अच्छा है उनका नाम है वैदिक खड़ी वाले सुनाएगा ही? जरूर उनके पास जाओ अक्सर उनके पास जाता हूँ तो एक बार मैंने उनसे ये प्रश्न किया कि अपने देश में नया वर्षाता है बुडी परवा को हम उस दिन प्रसाद बनाते हैं तो कडू लिन का पान क्यों डालते हैं? तुलसी का पान क्यों नहीं डालते? कोतम नीर का पान क्यों नहीं डालते हैं? हाँ वो भी तो पान है ना? कडू लिन का ही क्यों डालते? तब वैद्ध खड़ी वाले ने कहा कि कडू लिन जो है एंटी वाइरल है एंटी वेक्टिरियल है एंटी इंफलेमेटरी है एंटीपाइरेटिक है, एंटीफंगल है, पांच गुण है कडूलिम में वो किसी भी वाइरस को मार सकता है, किसी भी वیک्टिरिया को मार सकता है और शरीर को पांच गुण से संपन्द बना देता है और जिस दिन हम कडूलिम का परसाथ खाएंगे तो अगले एक वर्ष तक निरोगी होने की शक्किता है इसलिए हम कडू लिन का प्रसाद करी के काम आएगी क्योंकि कडू लिन की निम्बोडी को चट्नी बनाके गरम पानी में मिलाकर अगर किसी भी पीप पर स्प्रे कर दें तो सब जन्तू का नाश कर देती है बिना पानी के ही हो जाता है तो लगाईए एक एक जाड तो लगा दीजे मरने से पहले इतना तो देश के लिए करिए और आप लगाएंगे जाड करेंगे दातन तो बहुत अच्छा होगा मैंने तो मेरे जीवन में एक संकल्क लिया है आप भी लेलो मैं किसी के घर में जाता हूँ विवाह समारो में लगन प्रसंग में तो कभी भी कवर में रखके रूपई नहीं देता किसी क्यों मुझे नहीं मायनूं कि मेरे रूपई से उसने दारू पिया तो सिनेमा देखा तो गुटका खाया तंबा को खाया तो तो मैं रूपई नहीं देता कभी भी कवर में तो क्या देता हूँ मैं उसको कडू लिंका जाड देके आता हूँ और लगन प्रसंग में डबल देके आता हूँ एक पती को एक पत्नी को तो जाड को खा तो नहीं सकते जग मार के लगाने ही पड़ता है तो दो जाड तो लगे और कोई लोग कहते राजी भाई हमारे घर में जाड लगाने को जगे नहीं है तो पडोसी के घर में लगा दो डबन फाइदा उसको भी मिलेगा आपको भी मिलेगा तो जाड लगा मैंने एक दिन सोचा दस कोटी विद्यार थी दर वर्षी एक एक जाड लगाएं दस कोटी जाड देश में हर वर्ष लगें तो पांच साथ वर्ष में परियावरण के दूशन की समस्या जड़ से समाप्त हो जाएगी कारबंडा यॉक्साइड कम हो जाएगा ऑक्सीजन बढ़ जाएगा तो बारिश का पानी भी जादा मिलेगा तो शेतकरी को फिर फार्दा मिलेगा ठीक है तो कॉल गेट बन करदे का दातन शुरूर परदेशी साबुन नहीं वापरना लक्स लाइफ बॉई लिरिल रेक्सो पियर्स केमें यह सब परदेशी साबुन आप बूलेगे फिर इसनान कैसे करना आप मुझे प्रश्निका उत्तर दो भारत देश में एक त्योहार आता है महाश्यवरात्री आता है उस दिन शंकर भगवान को इसनान कराते हैं किससे कराते हैं दूट से कभी देखा शंकर को भगतों भी दूट से नहाना चाहिए हमारे भारत में इक कहावत है दूदो नहाओ पूतों फलो कभी किसी नहीं कहा लक्स लगाओ पूतों फलो दूट से नहाओ पूतों खना तो आप बोले कि पचीस रुपई किलो साबुन से कं से कम छे पट सस्ता है तो दूद से नहाओ कि पिर आप दोलो कि कैसे नहाइं तरीका में मता पर बहुत सरल है आप क्या करना 2-3 चमच दूद ले लो जासती नहीं 2-3 चमच पर गरम नहीं करना उसको बिना गरम किया हो, उस दूद को शरीर में ऐसे लगाओ जैसे तेल लगाते तेल, तेल मालिश करते हैं दूद की मालिश करो शरीर दो-तीन मिनिट मालिश करो फिर उसके बाद पानी से नहाओ तो सारा मेल और गंदगी दूद बाहर निकाल देगा, पानी के साथ बाहर चला दूद जो है ना बेस्ट क्वालिटी क्लिंजिंग एजेंट है ये जितने ब्यूटी पॉरलर से ना वहां मिल्क क्लिंजिंग ही किया जाता तो अपना पैसा अमेरिका को नहीं देना है अपना पैसा भारत के शेटकरी समाज को देना तो दूद उससे नहाओ और माने बेसन थोड़ा बेसन ले लो उसमें दूद मिला दो पेस्ट बनेगा उसको रगड के नहाओ फिर एगन है मराठी है दीपावनी के दिन कैसे इसनान करते उटना तो रोज उटने से नहाओ रोज दिवाली मनाओ और उटने में जितनी चीज़ें हैं वो सब शेटकरी सम मिलेगा साबुन का पैसा अमेरिका को मिलेगा तरह करो क्या करना है पैसा किसको देना है शेटकरी समाज को तो या तो उटने से नहाओ नहीं तो दूद से नहाओ नहीं तो मुलतानी मिट्टी से नहाओ नहीं तो बेसन से नहाओ नहीं तो और एक ठोकट का इसनान करने का त मुफत का इस्लान है और हजारों साल हिंदुस्तान के लोग ऐसे ही नहाते साबून की गरज नहीं है शरीर को साबून शरीर के लिए अच्छा नहीं है साबून से इस्लान करेंगे शरीर की तवचा में रूखा पनाता है ब्राईलेस आती है और ज्यादा रूखा हो जाए तो सुराइसिस हो जाता है चर्म रोग हो जाता है इसलिए साबून मत लगए दूद से नहाँ और दूद के नहाने का एक और फाइदा है दूद से नहाँगे तो चामडी है न तवचा ये एकदम सॉफ्ट रहती है नरम और तवचा नरम रहेगी तो फेरेल लबली भी नहीं लगाने पढ़ेगी आजकल बहुत लोग फेरेल लबली लगाते हैं पढ़े लिखे लोग ज़्यादा लगाते हैं क्योंकि इडियेट वो ही है ये लोग फेरेल लबली लगाते हैं को पूछता हूँ क्यों लगाते हो तो कहते हैं इससे गोरा पनाता तो मैंने मेरे गाव में एक मशी को फेरें लगली लगा के देखा रगडड़ के चार साल लगाया वो मशी अभी भी काली की काली है दुनिया में ऐसी कोई क्रीम नहीं है जो काले को गोरा बना दे जो काला है वो काला है जो गोरा है वो गोरा है इसलिए फेरें लगली मत लगाओ फालती का खर्चा है 25 ग्राम फेरेल लगली 40 रुपई में आती है 50 ग्राम 80 रुपई में 100 ग्राम 160 रुपई में 1 किलो 1600 रुपई में खाओ किशबिश खाओ बदान खाओ ये फेरेल लगली में क्यों फस गए तो आप कहते हैं इससे सुंदर्ता आती है फेरेल लगली से कुछ सुन्दरता नहीं आती है, मेरा एक दोस्त है, मैं बताता है, वो मेरे साथ IIT में पढ़ता था कामपूर में, वो मद्रास का रहने वाला है, आपके धर में तवा होता है ना तवा, उसको उल्टा कर दो, इतना काला है, और 20 साल से फेरल लगनी लगा रहा है, 20 साल से, क्रीम से सुन्दरता नहीं आती, पाउंदर और लिपिस्टिक से सुन्दरता नहीं आती, सुन्दरता आती है गुण कर्म और सुभाव से, आपके गुण अच्छे बनाओ, कर्म अच्छे करो, सुभाव अच्छा रखते हैं, जिनके गुण कर्म सुभाव अच्छे होते हैं वो दुनिया में सबसे सुंदर होते और भारत में तो ये कहा जाता है शरीर सुंदर नहीं होता आत्मा सुंदर होती क्योंकि शरीर तो नश्वर है आज नहीं तो कर,कल नहीं तो परसो मरना लुक्त subscribers मरना सभी को है कि मरने से पहले वो शरीर 70 किलो का है और लकड़ी से जलाने के बाद 20 ग्राम का रह जाता है तो इस शरीर को क्यों घमंड कर रहे हो इतना ये 20 ग्राम माटी में बदल जाएगा कोई याद भी नहीं रखेगा इसके मरने के बाद किसी का शरीर याद नहीं किया जाता गोरापन और कालापन याद नहीं किया जाता याद किये जाते हैं उसके गुर्ण, उसके कर्म, उसका सुभाव कोई मर जाये तो हम कहते हो कितना देश भक्त था, कितना देव भक्त था कितना धर्म भक्त था विचारा मर गया ऐसे कभी याद किसी को नहीं करते हो मर गया कितना गोरा था विचारा मर गया कोई नहीं कहता है तो इसलिए शरीर पर घमंड मत करो ये चला जाएगा आज नहीं तो कल आत्मा अमर है शरीर अमर नहीं है तो शरीम की सुन्दर्टा के चक्र में मत फसो, आत्मा को सुन्दर बनाओ, आत्मा गुर्ड कर्म सुभाव से सुन्दर होती है, आप इसी को करो, ये फेरल लगी, क्लियर से ली क्लियर को ठालतू करी में बन करो, ये हैं सब, कोई खराब नहीं है, सब बहुत अच्छे, अपन को कोई चीज बहुत सुन्दर लगती है, दूसरे को वो नहीं लगेगी, तो देखने वाले की आँखें सुन्दर होती है, शोहीर सुन्दर नहीं होता है, अपनी आई कितनी भी खराब हो, लेकिन दुनिया में सब से सुन्दर वही लगती है, क्योंकि हमारी आँखें, आई तो आप बोलेंगे कैसे बनाएं, थोड़ा दूद ले लो, चेहरे में उसकी मालिश करो, फिर रेजर चलाओ, बहुत चिक्नी दाड़ी बनाओ, दस साल से मैं बनाओ, चार फाइदे हैं, दूद लगाके दाड़ी बनाओ, तो रेजर बहुत आसानी से चलता, बलेट की जिंद जादा मिलता है, और चौथा फाइदा, रोज दूद लगाओगे, दाड़ी बनाओगे, तो चेहरा चमकेगा, और आप फोकट में स्मार्ट हो जाओ, खल सबेरे से दूद से दाड़ी बनाओ, और कलंबोडी में जितने भी सैलून चलाने वाले हैं ना, उनको भी कहो, दू जगे बनेगी, फिर फैशन चलेगा, फिर पूरे मुंबई में बनेगी, मेरा एक ही लक्ष है, मुनाफा शेतकरी समाज को मिलेगा, आजकल जाहिरात आते हैं, पान पराग, मानक चंग, उचे लोग, नीची पसंद, मानक चंग बहुत खराब चीज़ है, यह जो गुटका ह क्रूसिबिल समझते हैं, केमिस्ट्री की लबरेटरी में एक बरतन होता है, जिसमें कोई भी चीज़ उबाली जाती है, तो क्रूसिबिल में यह सब, पान पराग, मानक चंग, गोवा, शरी और पता नी क्या-क्या घुटका मिलाके उबाला, उबालते हुए मैंने उसमें आ मत खाना करें जो इस स्टेल की टांचनी को गला देता है गुटका वो आप खाओंगे तो पेट में क्या-क्या गलाएगा नहीं तो मुँखा कैंसर हो जाएगा 200 टका गारेंटी दे रहा हूं मुँखा कैंसर हो जाएगा और गुटका खाओ तो उसके पहले एक दिन दस मिनट बारत के करशी मंतरी शरत पवार की मुलाकात प्येले लेना उनको मिलने जाना भेटी करने जाना जराएगा और पूछना कि गुटका खाने का क्या मजा है तो वो बताएंगे आपको कि क्या मजा है उनसे अच्छा कोई नहीं बता सकता इस देश में गुटका खाने का क्या मजा है यहाल हो गया है मूँ का एक तरफ मूँ लटका हुआ तो गुटका खाओ तो पहले याद कर लेना भारत के क्रशी मंतरी को अगर यह हो सकता है तो आपको तो उससे भी जल्दी हो सकता है मत खाने तो आप बोलेंगे फिर क्या खाएं गुटके से अच्छा बहुत कुछ है खाने के लिए काजू खाओ बदाम खाओ किश्मिश खाओ मुनक्का खाओ क्या नहीं है अपने पास गुटका ही क्यों खा रहे हो गुटका आता है चार रुपई का दो ग्राम आठ रुप मैं कई काजू अच्छा है को बदर नहीं करना और व्यसन में एक आखरी चीज है चाय और कौफी में नहीं पी ये भी व्यसन चाय का व्यसन इतना खराब है अंग्रेज आये तो उन्होंने चाय पिलाई होकट में अब हम इतने पागल हैं कि खरीद कर पी रहे हैं चाय को अंग्रेजों ने लाया This देश के पहले चाय नहीं ती ती अब हम पी रहे हैं leveling और इतना पी रहें कि एक दिन में ददस प्याले पी जाते हैं किसी को भी पूछो बोलता है एन इन टाइम इस ठीटाइम कभी भी चाय पी सकता कई लोग तो कहते हैं कि सबेरे राजी भाई संडास नहीं उतरती जब तक चाई नहीं की ज़िए क्या सब्क्तिया नाश किया आप लोगों ने अपने शोरी यह चाई कौफी भग त्यों बिद्यार्थियों को तो बहुत ही खराब है आप बोलेंगे क्यों क्यों क्योंकि यह सब शरीर को तक्लीद देते अ, मत की और बैस का दूद नहीं पीना मशी का दूद नहीं पीना मशी का दूद प्योगे मशी जैसे ही हो जाओ अभी सड़क पे देखो मशी खड़ी हो जाए सामने से ट्रक आए पीछे से बस आए कितना भी हॉर्ण बजाए मशी हटती नहीं क्यों नहीं हटती उसको अकल नहीं हटे के से मशी इतनी मूर्ख है कि कीचड में घुश जाती है गंदे पानी में फिर निकलती नहीं डंडा मारो फिर भी नहीं निकलती मशी का बच्चा देखा है जब जनब लेता है जमीन पर गिर जाता है खड़ा नहीं हो पाता दो दिन तीन दिन चार दिन ऐसे ही पड़ा रहता है उठा के रखना पड़ता है गाए के बच्च विवाद रणिंग दोडता है और इतना दोडता है कि पकड नहीं सकते। क्यों गाए का बच्च गाए का जूत पीता इसलिए उसमें फुर्पी है, चुस्ती है। और मशी का बच्च मशी का पीता इसलिए आलसी है। आप यह बताओ भगवान क्रश्ट ने गाय पाली की मशी मशी क्यों नहीं पाली क्रश्ट भगवान के पास साथ लाख गाय थी एक मशी तो रखी सकते थे एक भैस रखने में क्या तक्लीफ थी नहीं रखी उन्हों उनके भाई थे बलराम उन्होंने भी गाय पाली पिता उनक गाय पाली भगवान राम के घर में गाय दश्रत ने गाय पाली जनक महराज जो सीता के पिता थे उन्हों ने गाय पाली शंकर भगवान के पास गाय का नंदी दत्त भगवान ने गाय पाली सारे देवताओं ने गाय पाली है मशी सिर्फ यम्राज ने पाली है तो मशी का दूद पियो यह अपर आज के पास जाओ जाना है? मत जाओ अभी देश को जरूरत है आपको मशी का दूद कभी नहीं पिना आपको मैं गंबीर माहिती देता आपने आज कर डॉक्तरों के मुँझ से सुनाए दूद पीने से कॉलेस्टरोन बढ़ता वो मशी का दूद पीने से बढ़ता है गाय का दूद पीने से एक ग्राम भी कॉलेस्टरोल नहीं बढ़ता और मशी का दूद पीने से सबसे जास्ती कॉलेस्टरोल बढ़ता है कॉलेस्टरोल बढ़े तो हर्ट अटेक आता है हर टटेक आया तो यम्राज के पास जाना परो पिफ़न, कॉंपोटिशन और वो इस परदा ऐसे कराई कि दोनों का IQ टेस्ट करना था इंटेलिजेंसी क्वेस्ट कौन इंटेलिजेंसी तो मैंने क्या किया उसके लिए कि एक दिवस गाय के बच्चे को जो मात्र दो महिने का था उसकी आई से दूर ले जाकर जंगल में छोड़ दिया और उसकी आई को मेरे घर में बंद करके ताला लगा दिया तो गाउं के शेदकरी सब पूचने लगे क्या होगा मैंने का ये गाय के बच्चे का दोड़ता दोड़ता आ रहा है रास्ते में उसको पांच-छे गाय मिली वो किसी के पास नहीं रुका वो अपनी आई के पास आके खड़ा लगे चिल्लाने लगा अंदर से उसकी आई चिल्लाने लगी तो मैंने दर्वाजा कुन दिया दोनों मिल गे तो मैंने शेटकरी नागरिकों को कहा देखो गाय के बच्चे को इतनी इंटेलिजेंसी है ये जंगल से आकर गाउं का भी खोच किया आई को भी खोच किया और ये यहां तक पहुंच गया और उसकी आई को घर में बद करके ताला लगा दिया अब समस्या ये हो गई कि वो मशी का बच्चा आज तक गाउं में वापस नहीं आया आप बोलेंगे वो कहा गया वो दूसरे गाउं में चला गया और दूसरे गाउं में दूसरी मशी के साथ चला गया और दूसरी मशी इतनी मूर्ख ले गई उसको अपने साथ उसको माईदी नहीं है कि यह उसका बेटा यह नहीं है ऐसी मूर्ख मशी उसका पियो दूर हो जाओगे सब ऐसे मन पी ना तो आप बोलेंगे फिर दूर किसका पी है गाय का पी ना आप बिपयोग अभी भी टीवी जाहरात देखकर आउशद नहीं लेना आउशद जैसे टीवी में जाहरात आता विक्स विक्स का जाहरात आता ना विक्स सरदी जुकाम की आउशद कभी मत लेना क्योंकि विक्स जो है बहुत खराब आउशद है अमेरिका में 20 साल से विक्स बंद है, बैन है, डॉक्टर ये कहते हैं कि विक्स अगर उप्योग किया तो दमा हो जाता है, अस्थमा, इसलिए विक्स उप्योग नहीं करना, बैनेड्रिल कभी उप्योग नहीं करना, तॉरेक्स, एक कफ सीरप आया है, कभी मत उप्योग करना, एस्पिरिंग, डिस्पिरिंग, एनालजिन, नोबालजिन, परसीज़मोल, इस्टेप्रमाइसिन, टेरमाइसिन, बेरालगन, बूटाजोल, ऑक्सिफिन बूटाजोल, ये सब अंग्रेजी आउशद खतरनाक जहर हैं, कभी नहीं वहाँ आप बोलेगे फिर क्या करना, आपके स्वयमपाग घर में जो अउशद है, उसका उट्योग करना, आप बोलेगे स्वयमपाग घर में क्या उशद है, अगर आपको सर्दी हो गई, सर्दी, तो सर्दी की सबसे अच्छी अउशद स्वयमपाग घर में है, आल का रस, आल है ना जिंज, अदरक उसका रस निकालो और उसमें थोड़ा मद मिलाओ मद मने शहर और उसको गरम करके पीलो तो सर्दी, खासी, बुकार, जुकाम सब ठीक कर दो और आल के रस में थोड़ा तुलसी का रस मिलाओ और मद मिलाके गरम करके पीलो तो दस साल पुरानी भी सर्दी हो तो मिटा दे और जिन्दगी में कभी भी सर्दी ना हो इसके लिए बहुत अच्छी आउशद है रात को दूद पीना उसमें हड़त मिला के पीना सोने से पहले हड़त का दूद कोई भी पीए तो जिन्दगी में कभी भी सर्दी, खान, बुखार और टॉंसिल की बीमारी जो बच्चों को होती है ये कभी नहीं हो अपने स्वैंपाग घर में ऐसी बहुत आउशद है हमारे स्वैंपाग घर में एक अच्छी आउशद है जो ताप बुखार में बहुत काम आती है वो आउशद ये ही है, तुलसी का रस तुलसी का रस ले लो और एक आयुर्वेदिक आउशद आती है एक आयुर्वेदिक आउशद आती है, उसका नाम है छोटी पीपर सुनाए करें, छोटी पीपर बिल्कुल छोटी सी काले रंकी होती है नहीं लवंग नहीं लवंग अलग चीज है पीपर है आप ऐसा करना आयुरवेद की दुकान में जाना उसको बोलना वो देगा छोटी पीपर बिल्कुल ऐसी होती है जैसे काली मिर्च होती है वैसी होती है लंबी सी होती है उसको घिसक कर उसका पाउडर और थोड़ा सा तुलसी का रस और मद ये तीनों मिलाकर पीने से कितना भी ताप हो कितना भी भुखारों खतम हो जाए ऐसे ही अपने स्वैंपाग घर में बहुत अच्छी आउशद है मैथी का दाना मैथी दाना देखा है ये घुट्मे का दर्द है कमर का जूडर देखा है संदिवात की सबसे अच्छी oश्शद का इसको रात में पानी में डालना एक चमछ चाहें बहुत सुपकर मैथी का दाना फौना कर पीछे से पानी कि देखा सर दो दो महिने में सारा संदिवाग कि फ़तम हो जाता और इस ही मैथी के दाने से डइविटी कीविक जाती है आदे सिरका है और यह मैथी का दाना फाली हैrzy बहूद के लिए बहुत हुप्योकि होती है तो मेनुपा।्स पीरियेद शुरू होता है। बहुत इश्सम्हे सब आई को हुते हैं उस समय hält करेंग मैथी का दाना सबी आई को इसे ही अपने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी आउशद है चूना पांट में जो चूना लगा के खाते हैं यह एक चूना 48 बीमारियों में आउशद का काम करता एक बहुत खराब बीमारी आती है उसका नाम है पीलिया अंग्रेजी में कहते हैं जॉन्डिस मराटी में श चूना मिला के पिलाओ जिसको भी काविड़ हुआ साथ ही दिन में काविड़ चीक हो जाए कितना पिलाएं एक ग्राम चूना और एक किलास उसका रस इसी चूने से और एक रोग ठीक होता है आखों में अगर बोतिया बिंद आ गया केट्रेक्ट तो ऑपरेशन बिना केट् कूछ बढ़े नने गुझ बढ़े और कुछ बच्चे अच्छा है लेकिन बुधि कमजोर है ब्रेग कम है उन्को चूना खिलाओ ब्रेग अच्छा हुआ आप मैंसे बहुत सारी बहने हैं जिनको अक्सर एक बीमारी है बाल टूट रहे हैं आप चूना खाना शुरू कर दो अगर आपको नाखुन में कोई तक्लीफ आ रही है चुना खाओ नाखुन अच्छे हो जाएंगे अगर आपको शरीर में चुस्ती फूर्ती का भूप कम लग रही है चुना खाओ भूप अच्छी लगेगी मैंने इस चुने का प्रयोग करके 48 बीमारियों को ठीक किया है और पिछले 6 साल में हजारों रोगियों को ठीक किया फोकट में बिना एक पैसे खर्चे के तो मैं सब को बोलता हूँ चुना खाओ चुना किसी को लगाओ मत चुना खाओ चुना खाने के लिए स्वयमपाग घर में ऐसी कोई आउशद नहीं है जिससे बीमारी ठीक ना हो मैंने एक दिन स्वयमपाग घर का हिसाब निकाला था स्वयमपाग घर में 108 आउशद हैं और 148 बीमारीयों का इलाज उससे होता है तो आप कभी भी बीमार पड़ें तो बजाए डॉक्टर की दवा खाने के स्वयमपाग घर की आउशद खाओ और चलते चलते एक आखरी माही की देता हूँ कि जिनके भी मैं चार सूत्र का पालन करो तो बीमार नहीं पड़ोगे कभी चार सूत्र मैं बताता हूँ अगर विद्यारतियों के पास नोट बुक है तो निकाल के लिख ले, कागज है तो कागज पर लिख ले, डायरी है तो डायरी में लिख ले, क्योंकि ये बताने कोई दुबारा नहीं आएगा आपके पास, मैं आपको चार ऐसे सुत्र बता कर जा रहा हूँ, जीवन परियंत क रहना है, सुखी रहना है, डॉक्टर के पास ना जाना पड़े, आउशद ना खानी पड़े, ओपरेशन ना कराना पड़े, इसके लिए आयुरवेद के चार सुत्रों का पालन करो, बोलू, बहुत सरल सुत्र है, आसानी से आपको याद भी हो जाएंगे, लिखेंगे तो अच्छा नहीं तो याद हो जाएंगे, पहला सुत्र है, खाना खाने के तुरंत बाद पानी मत प्यो, खाना खाने के तुरंत बाद पानी मत प्यो, खाना खाने के बाद पीना है तो ताक प्यो, और कुछ पीना है तो दूद प्यो, या तो जूस प्यो, पानी मत प्यो, खा फाना खाने के 40ूट पहले पानी पी सकते हैं यंद पrale पानी पी सकते हैं बात समझ लोग जो बुच्छभी खाना खाते हैं वो हमारे पेट में जिस इस्थान पर यह अबता होता है उस इस्थान को कहते हैं जठर, शन्सक्रिप्ट में कहते हैं मराठी में में कहते हैं जठर अंग्रेजी में कहते हैं एपिगेस्ट्रिकम हिंदी में कहते हैं आमा शर यह एक ही चीज के चार नाम तो जठर नाम का जो इस्थान है यहां पर सारा भोजन इकठा होता है जठर में अगनी जलती है उसको कहते हैं जठर अगनी अर्थात जठर अगनी यह तो खाने का पाचन होता है तो खाना जैसे खाते अगनी जलती है अगनी जलती है उसी समय आप गट-गट-गट-गट पानी पी लेते हो तो अगनी शान्त हो जाती है तो खाना पच्छता नहीं तो खाना सालता है और सडा हुआ खाना 103 रोग पैदा करता है इसलिए आइरुवेद में कहा गया है भोजन के तुरंट बाद पानी नहीं पीना कब पीना एक घंटे तीस मिनट बाद पीना और प्यास लगे तो मैंने बोला ताख पीना या तो दूद पीना नहीं तो जूस पीना पानी नहीं पीना ठीक है ताख पीना हो तो दुपहर को भोजन में पीना जूस पीना हो तो सुब़े के भोजन में पीना और दूद पीना हो तो रात के भोजन में पीना दिनर के बाद दूब, लंच के बाद पार, ब्रेकफास्ट के बाद जूस दूसरा नियम, दूसरा नियम है कि पानी कभी भी पीना हो तो घूट घूट भर के पीना थोड़ा थोड़ा पानी पीना सिप्ट सिप करके पानी पीना एक साथ गट-गट-गट पाणी नहीं पह थे क्यों पाणी थोड़ा-थोड़ा पीएं तो मू की जो लार है जिसको लालारस कहते है स्लाईवा कहते है यह पाणी के साथ मिक्स होके अंदर जाता यह लार जो है वो छारी होता है और पेट में अमल होता है वो ऐसे दिख होता है तो अलकलाइन माले छार और अमल दोनों मिलें तो न्यूट्रल हो जाता तो पेट जिंदगी भर न्यूट्रल रहे इसके लिए पानी घूब घूब पिएं थंड़ा पानी माने फ्रिस का पानी बरफ डाला हुआ पानी गलती से नहीं पीना जानना चाहिए थंड़ा पानी जैसे ही आप पीते हैं पेट में जाएगा पेट को थंड़ा बनाए और अगर पेट थंड़ा हो गया तो शरीर भी थंड़ा हो जाए शरीर थंड़ा हुआ तो म्रत्यू हो जाए इसलिए शरीर क्या करता है जैसे ही आपने थंड़ा पानी पिया शरीर इसको ग को रख्त की कमी पड़ जाती है बार-बार अगर ये घटना घटित हो तो कुछ अंग हमेशा के लिए बेकार हो सकते हैं तो आपको हरकटर आ सकता है ब्रेन हैम्रेज हो सकता है इसलिए ठंडा पानी नहीं कि और ठंडे पानी का एक दूसरा दुष्परिनाम है हमारे पेट में दो आथ होती हैं इंटेस्टाइन एक लार्ज इंटेस्टाइन है और एक स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन ऐसी होती है उसमें बीच में गैप रहता लेकिन ठंडा पानी पीता है ये लार्ज इंटेस्टाइन संकुचित हो जाती है आपने एक बार ठंडा भी पोट साफ नहीं होगा कभजियत हो जाए भी कॉस्टिपेशन आए मैंने अमेरिका में देखा है यूरोप में देखा है बहां के लोग बहुत थंडा पानी पीते हैं चिल्ड बॉट पानी में बरफ डालते हैं और फ्रिज में रखते हैं फिर पीते हैं इतना थंडा पानी पीने वाले जो अमेरिकन लोग है ना उनको एक ही तकलीफ है सुबह सुबह जब वो संडास घर में जाते हैं दोन-दोन तास बाहर ही नहीं आते दलतर ही बैठे उनको मैं पूछता हूँ तुम क्या करते हो संडास घर में दोन तास वो कहते हैं आप न्यूस पेपर पढ़त पानी पीना तो आप पूछेंगे पानी कैसा पीना पानी पीना पीना, dios 7-3 सूत्र सना उते ही पानी पानी पीना कम से कम एक गिलास, अधिक से अधिक तीजिलास उटते ही पानी पिएंगे तो क्या होता है मूँ का लाग अंदर जाता है जो छारी है राट बर पेट में अंद बना है तो यह छार और अंद मिले तो पेट नीटरल हो गया एक फाइदा दूसरा फाइदा सुबह उठते ही पानी पीओ, फिर संदास में जाओ, तो पानी सीधे इंटेस्काइन तक पहुचता है, और उसको पूरा साफ कर देगा, तो कभी भी कॉंस्टिपेशन नहीं आता, उनकी जिंदगी में कोई रोग नहीं आता, तो चार सी उत्र मैंने बताए उनको फिर गोराता हूँ, खाना खाने के लेड़ घंटे बाद पानी पीना, खाने के थुड़न बाद पीना हो तो ताक पीना या तो दूद पीना नहीं तो जूस पीना, दूसरा नियम है पानी भूट भूट पीना, तीसरा नियम है ठेंडा पानी नहीं पीना, चौथा न प्राइटी में कहते हैं हडु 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 घ्या, सावकाश घ्या, यह बहुत scientific है, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चबाके खाएगे न तो ज्यादा लार खाने के साथ अंदर जाएगी, तो डाइजेशन परफेक्ट होगा, जिनका डाइजेशन परफेक्ट है, उनकी रहोगे और आजकल रोगी होना और डॉक्टर के पास जाना बड़ा खतरनाक है मैं तो लोगों से कहता हूं रोग से नहीं डॉक्टर से बचो रोग खतरनाक नहीं है कि इस देश में मरे हुए व्यक्ति पर operation कर दे, पता ही न चलिया, इसलिए इनके चक्कर में मत पसुख, अपने स्वेंपा घर की आउशदियों का उपयोग करो, आयुर्वेट के सूत्र का पालन करो, चाय कॉफी मत पियो, व्यसन मत करो, जिन्दगी में रोग आएगा नहीं, लाखों करोडों रुपए आपके बच सब सुखी हों, सम निरोगी हों, किसी को कोई दुख न हो, तो देश भी सुखी, हम भी सुखी, तो अगर यह देश सुखी हो गया, तो सुजलाम सुफलाम बनेगा, फिर सोनी की चड़िया होगा, अगर आप सम ऐसा करीगे, तो यह भावना से मैं आपका अभार वेक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ, आपके बड़े ध्यार में से स्थान की से मिलेशना, और जितनी माहिती मैंने दी है, वो दूसरों को जरूर देना, क्योंकि ग्यान को जितना फैलाएं, उतना ही बढ़ता है, और उसका मूर लिपढ़ता है, अब आपको यह लगे कभी कि य दूसी और अध्रक जैसी ओशदी उससे क्या ठीक हो सकता है, ऐसी मेंदारी की महिती देने वाली साथ-ाठ तरे की पुस्तक हैं, आप ले सकते हैं, दुरुभागे से वो हिंदी में है, मराठी वाली में दानी पाया, क्योंकि मैं बीच मैं से आया इस कारिक्यम के लिए, कभ इतने से पत्र पहुंच जाता है, आप मराठी चाहें तो मगा सकते हैं, हिंदी पुस्तक यहां है, साथ-ाठ करे की हैं, आप ले सकते हैं, पढ़कर दूसरों को दे सकते हैं, और जो व्याक्षान में ने दिया, इसकी 40 घंटे की आडियो सीडी और वीडियो सीडी है, वो सी खादी अपनी सुरक्षित रखेगा, और सुझलाम सुफलाम हो जाएगा, हम लोगों ने अभियान शुकू किया था, तो फंड की बहुत समस्या थी, कोई भी काम करो तो फंड लगते, तो हमने एक रास्ता निकाला, हम लोग खादी बनाते हैं, चर्खा चलाते हैं, खादी बनाते हैं, वो खादी की बिक्री से हमारे फंड से कट्टे करते हैं, तो हमारे कारिकलताओं का बनाए हुआ थोड़ी खादी का कातर भी है, अगर आप लेंगे तो इससे हमें थोड़ी आर्थिक मदद मिलेगी, आपको खादी का कातर मिलेगा, उस तक और सीडी लेंगे त आप सब एक दूसरे की मदद कर सकेंगे, ऐसे भावना से आपका अभार देती करता हूं, धन्यवाद देता हूं, और ये माहिती सब को दें, ऐसे भावना के साथ बहुत शुक्रिया, धन्यवाद.